Underground JCB super car rescue. Nitin नाम का एक कार मैकेनिक था। उसने एक सुपर कार बनाई थी जो बहुत ही अनोखी थी। गांव वाले सब नितिन की सुपर कार को देखकर चौंक जाते थे। उसी गांव में रहने वाला जयंत नाम का आदमी नितिन से एक दिन कहता है, अरे वाह नितिन, तेरी कार तो बहुत ही अनोखी है। इसकी क्या क्या खूबियां है जरा हमें भी तो बताओ। हाँ हाँ जयंत भाई, ये एक सुपर कार है जो रिमोट के जरिए चलती है। इसके रिमोट से हम जब चाहे तब सुपर कार को गायब भी कर सकते हैं। अरे वाह वाह, ये तो बड़ी ही कमाल की है। नितिन अपनी सुपर कार से गांव वालों की मदद करने लगा। यूं उस सुपर कार के चर्चे आसपास के शहर में भी फैल जाते हैं। ये बात फैलते फैलते पास के गांव में रहने वाले गब्बर डाकू के कानों तक पहुंचती है और वो अपने आदमियों से कहता है, अरे ओ गधो, जब देखो तब बस खाते ही रहते हो। तुम लोगों को खाने के अलावा और कोई काम भी आता है कि नहीं? ये सुनकर गब्बर का एक साथी कहता है,
<laughs> अरे उस्ताद, आता है ना, हम आपके लिए भी तो खाना बनाते हैं और वो भी कितना स्वादिष्ट।
ये सुनकर पास में खड़ा दूसरा साथी बहुत ही गंभीर आवाज में कहता है, अरे हाँ सही बात है, पर क्या है ना कि कल रात तुमने बिरयानी में थोड़ा नमक ज्यादा डाल दिया था।
<laughs> अरे कभी कभार तो गलती हो ही जाती है। वैसे तू भूल गया शायद, पिछले हफ्ते तूने हमें जली हुई रोटियां जो खिलाई थी।
यूं दोनों के बीच खाने को लेकर लड़ाई शुरू हो जाती है। ये देख गब्बर को बहुत ही गुस्सा आता है। वो अपने बाल नोचते हुए कहता है, अरे अरे बंद करो अपनी बकवास और मेरी बात गौर से सुनो। गब्बर के ये कहते ही उसके दोनों साथी उसके एकदम करीब आ जाते हैं और गौर से गब्बर की ओर देखने लगते हैं। अरे क्या हुआ?
<laughs> आप ही नहीं तो कहा गौर से सुनने के लिए, इसलिए हम गौर से सुन रहे हैं।
ये सुनकर तो गब्बर का गुस्सा आसमान को छूने लगता है। देखो, पास के गांव में नितिन नाम के आदमी के पास एक सुपर कार है जिसे हमें चुराना होगा।
अच्छा, तो मैं अभी जाकर एक बड़ी सी बोरी का इंतजाम करता हूँ। <laughs>
सुपर कार है, कुछ ज्यादा ही बड़ी बोरी की जरूरत पड़ेगी, समझा ना? गब्बर को कुछ समझ में नहीं आता कि आखिर वो किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं। अरे तुम लोग बोरी किस लिए ला रहे हो?
<laughs> अरे बॉस, आप भी ना, कार चुराने की तो बात की थी, उसके लिए बोरी की तो जरूरत पड़ेगी ना।
अरे बंद करो, बंद करो अपनी बकवास। अब तुम दोनों ने एक और बात मुंह से निकाली तो मैं तुम दोनों की जान ले लूंगा, समझे? आज रात को ही वो सुपर कार चुराने हम चले जाएंगे। यूं वो तीनों उस रात सुपर कार चुराने जाते हैं।
सुपर कार नितिन के घर के बाहर खड़ी थी। ये देख गब्बर खुश हो जाता है। वो तीनों उस सुपर कार में बैठते हैं और गब्बर कार में रखे रिमोट के बटन्स को दबाने लगता है। जैसे जैसे वो बटन दबाता है, कार कभी आगे तो कभी पीछे, कभी दाएं तो कभी बाएं चलने लगती है। ये देख वो तीनों और भी खुश हो जाते हैं। गब्बर खुशी के मारे रिमोट को और तेजी से चलाने लगता है और सुपर कार देखते ही देखते अपना कंट्रोल खो देती है और तेजी से जाकर एक बड़े से गड्ढे में गिर जाती है। तब तक रिमोट की बैटरी भी खत्म हो जाती है। गब्बर और उसके साथी मदद के लिए चिल्लाते हैं।
अरे बास, हमने आपसे कभी तनख्वाह नहीं मांगी थी, तो आप क्यों हमें यूं जिंदा गड्ढे में दफना रहे हो?
हाँ बॉस, मैंने भी अपनी गर्लफ्रेंड से वादा किया था कि मैं उसे सैंडविच खिलाने ले जाऊंगा, पर लगता है कि उसे ले जाने से पहले ही मेरा इसी कार में सैंडविच हो जाएगा। यूं वो तीनों जोर जोर से बच्चों की तरह रोने लगते हैं। गांव वाले और नितिन खड्डे के पास इकट्ठा होते हैं। नितिन अपने दोस्त को फोन करता है और जेसीबी लाने के लिए कहता है। नितिन का दोस्त जेसीबी लेकर आता है और उस जेसीबी की मदद से अंडरग्राउंड में फंसे सुपर कार को वो रेस्क्यू कर लेता है। गब्बर और उसके साथी कार से बाहर आते हैं और ये देख गांव वाले सब मिलकर उन तीनों की खूब पिटाई करते हैं। वो तीनों जैसे तैसे बचकर वहां से दुम दबाकर भाग जाते हैं। Magical super car buffalo JCB. Baburao नाम का एक भोला भाला आदमी रहता था। उसके पास दो भैंसें थी। वो उनका दूध बेचकर आए हुए पैसों से अपना और अपनी माँ का पालन पोषण करता था। बाबूराव बहुत ही मेहनती इंसान था। वो अपनी मेहनत से दिन ब दिन तरक्की करते हुए कई सारे भैंसें खरीदता है और दूध बेचकर अमीर हो जाता है। एक दिन वो अपनी माँ से कहता है, माँ, तुम्हारे आशीर्वाद और भगवान की कृपा से हमारे पास सब कुछ है। बचपन से ही मेरी एक इच्छा है, मैं एक सुपर कार खरीदना चाहता हूँ।
ठीक है बेटा, खरीद लो। ये भी कोई पूछने वाली बात है भला?
माँ के यह कहते ही बाबूराव तुरंत सुपर कार खरीद लेता है और उसे लेकर गांव में घूमने लगता है। बाबूराव अपने दोस्त बंटू के साथ एक कैमरा देकर कहता है, देख बंटू, इस पूरे गांव में सुपर कार सिर्फ मेरे पास है। मैं चाहता हूं कि तू मेरी अच्छी से अच्छी तस्वीरें इस सुपर कार के साथ निकाल, जिसे देखकर सारी लड़कियां मुझ पर फिदा हो जाए।
ठीक है दोस्त, तुम देखते जाओ, ऐसी ऐसी तस्वीरें निकाल लूंगा कि तुम्हारे घर के बाहर लड़कियों की लाइन लग जाएगी।
फोटोशूट शुरू होता है। जैसे ही बंटू कैमरा सेट करके बाबूराव का फोटो निकालने लगता है, एक भैंसा अपना पिछवाड़ा कैमरा की ओर रखकर खड़ा हो जाता है। बंटू फोटो क्लिक करता है। दूसरी फोटो निकालते वक्त बंटू के कैमरे के सामने एक बूढ़ा आदमी आकर खड़ा हो जाता है। इस तरह बंटू बाबूराव की अजीबोगरीब फोटोज निकाल रहा था। तभी वहां से कुछ दूर पर पुलिस की गाड़ियां चेकिंग कर रही थी। यह देख बाबूराव के मन में मस्ती सूझती है। वो अपने मन में सोचता है, अरे मेरे पास सुपर कार है, अगर मैं पुलिस से बचकर यहाँ से निकलूंगा तो पुलिस को शक होगा कि मैं कोई गुंडा हूँ।
और वो मेरा पीछा करेंगे, जिससे मुफ्त में मेरी पब्लिसिटी हो जाएगी। ये सोचकर बाबूराव बिना अपनी कार रोके तेजी से पुलिस के सामने से गुजर जाता है। यह देख पुलिस बाबूराव का पीछा करने लगती है। अरे वाह, ये हुई ना बात, अब आएगा असली मजा। ऐसा कहकर वो तेजी से अपनी सुपर कार को चलाने लगता है और बीच बीच में वो अपनी सुपर कार से पुलिस को चिढ़ाते हुए कहता है, अरे सर, ये क्या, आप लोग अब तक अपडेट नहीं हुए? अरे आप लोगों को तो सुपर कार इस्तेमाल करना चाहिए। ये देखिए मेरी सुपर कार इन खटारा गाड़ियों में कैसे घूमती है। ओ my God, आप लोग भी। अरे तू रुक तो सही, तेरे पिछवाड़े में ऐसी मार मारेंगे कि गाड़ी चलाने के लायक तो क्या, तू बैठने के लायक भी नहीं रहेगा। बाबूराव तेजी से जा रहा था। वो कभी विंडो से तो कभी सुपर कार के टॉप पर से पुलिस वालों को चिढ़ाता हुआ जा रहा था। बाबूराव अपनी सुपर कार से कभी आगे तो कभी धुआं छोड़कर पुलिस वालों को तंग करता है। उस कार से निकले धुएं से पुलिस वालों के चेहरे काले पड़ गए थे। पुलिस वाले एक दूसरे के चेहरे को देखकर डर जाते हैं। बाबूराव उनसे बचकर घर चला जाता है। ये रहा उसके कार का नंबर, तुरंत उसके घर का पता ढूंढ निकालो। पुलिस बाबूराव के कार नंबर की मदद से उसके घर का पता ढूंढ निकालते हैं और उसके घर पहुंचते हैं। बाबूराव पुलिस को अपने घर की ओर आता देख तुरंत अपनी माँ के पास जाकर सारी बात बताता है। माँ, अगर पुलिस तुमसे कुछ पूछे तो कहना कि मैं नहीं हूँ। ये कहकर बाबूराव अपने घर में रखे हुए एक भैंस के खिलौने में छुप जाता है। पुलिस आकर बाबूराव की माँ से कहती है, माँ जी, अभी अभी एक नालायक सुपर कार में इस ओर आया था, क्या आपने उसे देखा? बाबूराव की माँ भैंस के खिलौने की ओर देखते हुए कहती है,
नहीं, मुझे नहीं मालूम।
माँ बार बार उस भैंस के खिलौने को देखती ही जा रही थी। यह देख पुलिस को उस खिलौने पर शक होता है और उसके पास जाती है। अपनी लाठी से वो जोर जोर से भैंस के पिछवाड़े पर मारती है। खिलौने में छुपा बाबूराव,
ओए माँ, मर गया रे। अरे बेटा बाबूराव भाग यहाँ से, अरे मर गया रे।
बाबूराव खिलौने में बैठकर ही वहां से भागने लगता है। वो बिल्कुल भैंस की तरह भाग रहा था। पुलिस भी उसका पीछा करती है। तभी अचानक से खिलौने वाला भैंस गड्ढे में गिर जाता है और बाबूराव उस खिलौने में फंस जाता है।
अरे मर गया रे, कोई बचाओ, मेरी मदद करो।
पुलिस जेसीबी की मदद से उस खिलौने वाले भैंस को बाहर निकालती है। बाबूराव खिलौने में से बाहर आता है। पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है कि तभी वहां बंटू कैमरा लेकर आता है।
अरे यार एक मिनट रुक, ये तेरा स्टाइल बहुत अच्छा है, मुझे एक फोटो लेने दे।
बाबूराव रोता हुआ चेहरा बनाता है। यह देख वहां खड़े सब लोग हंसने लगते हैं।